जय हिंद। वापस से FPO, IPO, SME board, main board पे आईपीओ आना शुरू हुए। बीच में वॉर की सिचुएशन में थोड़ा सा एक पॉज लगा था, बट वापस से इन्होंने कहा अरे भैया मार्केट तो चलती रहेगी, आईपीओ लेकर आओ, फंडिंग उठाओ। अब वापस से इस बीच में आया है Emmforce Autotech SME IPO। अच्छी बात यह है कि थोड़ा ज्यादा फंड उठा रहे हैं एसएमई आईपीओ के कंपैरिजन में, जहां पर एसएमई आईपीओ उठाते हैं 10 करोड़, 20, 30 करोड़ के आसपास। ये कह रहे हैं भैया हमें ज्यादा फंड चाहिए, तो अच्छी बात यह होगी अलॉटमेंट के चांसेस बढ़ सकते हैं। अब अलॉटमेंट के चांसेस बढ़ेंगे तो क्या ओवर सब्सक्रिप्शन होगा और क्या लिस्टिंग गेन होंगे, क्योंकि हो सकता है अलॉटमेंट के चांसेस बढ़ जाए तो यार उतना ओवर सब्सक्रिप्शन ना हो, उतने लिस्टिंग गेन्स ना हो। उसके लिए ही हम आज डिटेल्ड एनालिसिस करने वाले हैं। Hi everyone, my name is Vibhor Varshney, I am a SEBI registered research analyst. वापस से एक और डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे, समझाऊंगा आपको किस तरीके से एसएमई आईपीओ आया है, उसका बिजनेस मॉडल देखेंगे, फाइनेंशियल्स देखेंगे, वैल्यूएशंस देखेंगे और फाइनली देखेंगे कितना ओवर सब्सक्रिप्शन होगा, लिस्टिंग गेन होगा और लगाना या फिर नहीं लगाना। एक काम करते हैं, विदाउट वेस्टिंग टाइम अपने वीडियो में ही डीप डाइव कर लेते हैं, एनालिसिस कर लेते हैं और कुछ नया सीख लेते हैं। But yes, before moving ahead, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या न्यू यूजर हो, बिफोर मूविंग अहेड चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना। जब भी मैं कोई वीडियो वगैरह डालूंगा तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, कोई भी वीडियो हो गया। फॉर एग्जांपल हम लोग हर महीने की स्टार्टिंग में डालते हैं 5 best stocks फॉर, जैसे ये डाला था 5 best stocks for April, probably hero video हमारा हीरो प्रोडक्ट है। अभी तक, अभी तक 3 हफ्ते में 9% रिटर्न्स दे चुका है। चलो अब बात करते हैं Emmforce Autotech की। जरा देख लेते हैं कि क्या बिजनेस मॉडल है, बिजनेस मॉडल क्या है, क्या बोल रहे हैं। Was founded in 2012, 10-12 साल पुरानी company, and is a manufacturer and exporter of driven train parts of niche vehicles. तो ये तो क्लियर है कि व्हीकल्स, ऑटोमोबाइल्स के आसपास कंपनी घूमती है, खुद ही मैन्युफैक्चर भी करते हैं, एक्सपोर्ट भी करते हैं, पार्ट्स वगैरह बनाते हैं। जैसे मान लो क्लच पार्ट्स हो गए, ब्रेक पार्ट्स हो गए या गियर पार्ट्स हो गए, और अंदर की जो मशीनरी वगैरह हो गई। देखिए क्या क्या बोलते हैं ये लोग। The company's product list includes differential housing, differential locks, covers, 4D locks, hubs, spindles, axles, shafts, gear shifters, yokes, spools. मतलब जितना भी एक ऑटो मशीनरी से रिलेटेड है वो सारा यहाँ पर आपको बना के दे रहे हैं। अब अच्छी बात पता है क्या है? अच्छी बात यह है इनके जो क्लाइंट्स होंगे वो बड़े-बड़े क्लाइंट्स होंगे। गाड़ी बनाना कोई हलवा थोड़ी है, जेब में हाथ डाला गाड़ी बनके तैयार हो गई। आप समझो इस चीज को, ये उनको पार्ट्स प्रोवाइड कर रहे हैं जो खुद गाड़ियां बनाते हैं, तो इनके क्लाइंट्स ऑर्डर बुक अच्छी मिलेगी यहां पर। ठीक है, नेक्स्ट पार्ट पे इन्होंने क्या क्या लिखा है जरा ये भी पढ़ लेते हैं। कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ्स में लिखा है engineering excellence, in house research, design development, in depth knowledge, of materials and process, one stop solution for driven train parts, quality assurance and standards, existing customer relationship, 2 decades of good customer relationship contribute to the company receiving regular orders from its customers. यही चीज की मैं बात कर रहा था। जब आप ऐसी मार्केट में काम करते हो ना जहां पर आप बी टू बी काम कर रहे हो, और ये तो बी टू बी में नहीं है, तो बी टू ब्रांड काम कर रहे हैं बड़े-बड़े ब्रांड्स के साथ, तो यहां पर इनके ऑर्डर बुक हमेशा अच्छी खासी रहेगी, ये अच्छी बात है। Scalable business model, the company's business model is best to use existing resources, experience management team. और कहाँ लोकेटेड है जी? ये है बाड़ी हिमाचल, हिमाचल प्रदेश में है, और अभी तक कंपनी के पास 128 एम्प्लॉइज पीपल हैं। अभी तक की बात करी जाए तो अभी तक तो डेफिनेटली अच्छा लग रहा है। क्यों? ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री जैसे जैसे ग्रो कर रही है तो इनका काम भी बढ़ेगा, उसमें पार्ट्स चाहिए, पार्ट्स कौन सप्लाई करेगा? ये अकेला नहीं है, और भी कंपनीज है, बट इनका बिजनेस वगैरह भी बढ़ेगा, ये सबसे बेस्ट पार्ट है। अच्छा, अब आगे बढ़ने से पहले ना, एक इम-, अब आईपीओ में आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं। देखो, हम लोग ना, आ, काफ़ी trading करते हैं, काफ़ी सारे ट्रेड्स लेते हैं, कुछ अच्छे ट्रेड्स होते हैं और जिसमें प्रॉफिट वगैरह मिलता है, कुछ गलत ट्रेड्स वगैरह भी होते हैं, गलतियां भी करते हैं। बट प्रॉब्लम ये आती है, ये गलतियां बताने वाला कोई नहीं है हमारे पास। कोई एक ऐसा टीचर हो जो हमें हमारी गलतियां बताए, जिन गलतियों से हम लोग सीख सकें। अब उसके लिए एक सॉल्यूशन है, that is Samco securities का trading का AndekhaSach। अब इसमें ना एक अच्छा फीचर है, इसमें एक अच्छा फीचर है जैसे जिसकी मैं बात कर रहा था trading का AndekhaSach। इसमें क्या होता है, ये ना आपको ये एक्सपी, एक ना एक रिपोर्ट कार्ड बना के देते हैं। जैसे स्कूल में टीचर एक रिपोर्ट कार्ड बना के देती थी कि भाई यहाँ पे ये गलतियां करी, ये अच्छा करा, ये बुरा करा, तो उसी तरीके से ना ये आपको एक रिपोर्ट कार्ड प्रॉपर बना कर देते हैं कि आपने ये सही करा, ये गलत करा। जो प्रॉपर एक AndekhaSach है वो निकल कर आता है, जिन गलतियों को आप सीख सकते हो, सुधार सकते हो, ये बेस्ट पार्ट है। और उससे भी अच्छा पार्ट ये, ये न्यू ट्रेडर या एक्सपीरियंस ट्रेडर दोनों के लिए ही इजी टू अंडरस्टैंड है। अब ये आपको गलतियां तो बताएगा ही बताएगा, प्लस कैसे, अब देखो इनके पास ना कुछ मैट्रिक्स वगैरह है, जैसे सैमको ट्रेड स्कोर, जहां से आपको अपनी trading जर्नी का ओवरऑल स्कोर पता चलता है। या दूसरा इनका एक मैट्रिक हो गया strike rate matrix. For example मान लेते हैं कितने ट्रेड आपके प्रॉफिटेबल बने। फॉर एग्जांपल आपने 100 ट्रेड लिए ओवरऑल, उन 100 ट्रेड में से कितने ट्रेड प्रॉफिटेबल जा रहे हैं, 60% जा रहे हैं, 70% जा रहे हैं, तो वो एक ना रिपोर्ट कार्ड निकल कर आ जाता है। किसी बंदे के 10 ही जा रहे हैं तो उसको पता लग जाएगा यार मेरे तो सिर्फ 100 में से 10 ट्रेड सक्सेसफुल जा रहे हैं, उसको पता लग जाएगा वो गलतियां कहां कर रहा है। अब इन दो के बाद थर्ड है एवरेज, थर्ड मैट्रिक जो इनके पास है that is average holding period या एवरेज प्रॉफिट एंड लॉस। मतलब फॉर एग्जांपल कि आपका एवरेज प्रॉफिट कितना बन रहा था, एवरेज लॉस कितना बन रहा था, एवरेज होल्डिंग पीरियड कितना था, या पीएनएल एनालिटिक्स में ना आपको ये भी पता लग जाएगा कि कितना आपका ड्रॉडाउन था, कितना प्रॉफिट जा रहा था, या अनरियलाइज्ड प्रॉफिट कितना था, अनरियलाइज्ड लॉस कितना था। उससे भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पोटेंशियल प्रॉफिट कितना हो सकता था या पोटेंशियल लॉस कितना हो सकता था, ये आपको ना एक प्रॉपर एक क्रक्स एक रिपोर्ट कार्ड बना के दे देगा।
तो जैसे हम लोग बात कर ही रहे थे, जैसे देखो यहाँ पर अनसीन इंसाइट्स आ गया, ट्रेड स्कोर आ गया, तो ये ना ये प्रॉपर अनसीन इंसाइट्स बता देता है कि क्या क्या चल रहा है माई ट्रेड स्टोरी वगैरह में। तो अगर आप भी अपनी trading जर्नी को सुधारना चाहते हो तो follow these steps. Step one, download the Samco trading app on your smartphone and log in into your account. Step 2, tap the portfolio icon present at the bottom of the app's interface. Step 3, then tap the My Trade Story tab on the top of the app's interface. And last step 4, tap the View Analytics tab to view all the valuable insights generated from your historical trade data. तो ये इस तरीके से ना सारा कुछ बताएगा माई ट्रेड स्टोरी का AndekhaSach वगैरह। सैमको सिक्योरिटीज को एक्सप्लोर करने का जो भी लिंक वगैरह है वो मैं पिन कमेंट या डिस्क्रिप्शन वगैरह में दे दूंगा। चलो वापस आते हैं अपने एनालिसिस पर, आईपीओ एनालिसिस पर। एक बार इंपॉर्टेंट डेट्स वगैरह भी देखेंगे, प्रमोटर होल्डिंग्स भी देखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है फाइनेंशियल्स। तो अगर मैं आईपीओ की बात करूं तो 23 तारीख को आईपीओ ओपन होगा, 3 दिन के लिए रहेगा। अब टी प्लस थ्री रूल आ गया है तो 25 तारीख तक, 26 तारीख को अलॉटमेंट वगैरह आएगी, सैटरडे संडे क्लोज, 29 तारीख तक यहाँ पे रिफंड्स या शेयर्स, और लास्ट ऑफ द मंथ यानी 30 अप्रैल को बिल्कुल मंथ एंड में ये जाके लिस्ट होने वाला है। ठीक है, एक बार जरा वैल्यूएशंस देखें भाई, किस वैल्यूएशंस पे लेकर आ रहे हो। फेस वैल्यू 10 रुपए, बहुत बढ़िया बात है। प्राइस बैंड 93, 98। हमेशा ना कई लोग बोलते हैं कि सर हम 94 पे लगा सकते हैं, 95 पे लगा सकते हैं, 97 पे लगा सकते हैं, नहीं लगा सकते। कट शॉर्ट इस बात को दिमाग में डाल लो हमेशा। ये जो अपर बैंड है, मुझे तो लगता है आगे जाकर ना सेबी को एक ही बैंड बना देना चाहिए। देखो प्रॉब्लम क्या है, अगर ओवर मान लो फुली सब्सक्राइब नहीं भी हुआ तो अंडरराइटर उसको सब्सक्राइब करेगा, तो पूरा एक ही बना दो ना, कंफ्यूजन हट जाए। 98 एक बारी में हमें अप्लाई करना है 98 पे। अब देखो लॉट साइज है 1200। कई लोगों के मन में डाउट्स क्या आता है एसएमई आईपीओ को लेकर, ध्यान से सुनना। पहला डाउट, क्या मैं 1200 में से 500 सेल कर सकता हूं, 700 रख लूं, half partial half profit book कर लिया? नहीं, पूरा 1200 में ही ट्रेड होगा। या तो 1200 शेयर बाय करो, 1200 सेल करो, ये नहीं कि दो सेल कर दिए 200 सेल कर दिए, नहीं, पार्शियल में कुछ काम नहीं होता एसएमई आईपीओ में। नंबर टू डाउट, क्या मैं लिस्टिंग के दिन सेल कर सकता हूं? बिल्कुल कर सकते हो यार, आपकी चीज है, लिस्टिंग के दिन सेल करो, लिस्टिंग के अगले दिन सेल करो, लिस्टिंग होते ही 2 मिनट बाद सेल कर दो, प्रॉफिट में लॉस में कोई टेंशन नहीं है, कोई लॉक इन नहीं है। एचएनआई कैटेगरी और रिटेल कैटेगरी के लिए एसएमई आईपीओ में कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं, कितने पैसे चाहिए इन्हें? इन्हें चाहिए 50, तिरपन, चौवन करोड़ के आसपास, राउंड ऑफ टू 54 करोड़। पूरा का पूरा फ्रेश इशू है, पूरा का पूरा फ्रेश इशू है, यानी कि ये सारा पैसा कहां जाएगा? ये कंपनी के खाते में जाएगा, जिससे कंपनी क्या क्या करेगी वो हम नीचे देखने वाले हैं। ठीक है, नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं जरा।
क्यूआईबी को कह रहे हैं भैया आपको 50% तक मिलेगा, रिटेल वालों को 35 और एचएनआई को 15। तो अगर हम अप्लाई करेंगे, देखो अलॉटमेंट पाने का एक तरीका पता है क्या है, पहले इन दोनों कैटेगरी को कंपेयर करो, इसमें ज्यादा है इसमें ज्यादा है। अब मुझे दिखाई दे रहा है रिटेल में ज्यादा है तो मैं रिटेल में अप्लाई करूंगा, यही मेन बोर्ड पे मैं करता हूं, यही मैं एसएमई किस पे भी करता हूं, क्योंकि यहां पर, यहां पर कोटा ज्यादा है तो अलॉटमेंट के चांसेस बढ़ गए। नेक्स्ट पार्ट, एंकर कैटेगरी कितनी थी, 15.35, 15 करोड़ थी, पूरी की पूरी रेस कर ली, यानी फुली सब्सक्राइब हो गया एंकर कैटेगरी से, जो कि डेफिनेटली अच्छी बात है। अब एप्लीकेशन वाइज भी देख लेते हैं। रिटेल वालों को अगर चाहिए तो एक लॉट लगाना पड़ेगा कितने का, 1,17,000। मेन बोर्ड में 15,000 मैक्सिमम रख रखा है, यहाँ 1,17,000 है, और 2 लाख से ऊपर एप्लीकेशन गई तो ऑटोमेटिकली एचएनआई कैटेगरी में चला जाएगा। तो मैं अगर अप्लाई करूंगा तो मैं तो एक लॉट करूंगा, क्योंकि वरना ये एचएनआई में चले जाएगा। प्रमोटर होल्डिंग की बात करें, मेहताज एंड मेहताज का आ रहा है, नहीं ये वो मेहताज नहीं है, ये दूसरे वाले मेहताज है, ये आप समझ रहे हो कि हर्षद मेहता है, नहीं नहीं ये वो नहीं है, ये अलग है। तो इनके पास अभी कितना है, पूरी कंपनी इनके नाम पर है। अब जाकर ये डाइल्यूट करने के बाद 73 रह जाएगी, जो कि अच्छा है। मेरा पहला क्राइटेरिया रहता है 72 75, दूसरा 62 70 और थर्ड लास्ट क्राइटेरिया 50% प्लस। इसके नीचे जाता है ना तो एक घबराहट सी होती है कि यार प्रमोटर को अपनी कंपनी में भरोसा नहीं है। यार आप सोचो, आप प्रमोटर हो तो मेन होल्डिंग आपके पास होनी चाहिए, ये तो अच्छा है 73 इनके पास। फाइनेंशियल्स पर आते हैं भैया, ये बताओ बिजनेस कैसा चल रहा है, धंधा पानी क्या चल रहा है, कुछ आ रहा है नहीं आ रहा है। Full year, full year, full year और ये हाफ ईयर से एक ज्यादा, तो ये 8 महीने का है। हम इसको इक्विवेलेंट बनाने का ट्राई करते हैं। Rupees in lakhs, rupees in crore करें, 33 करोड़, 52 करोड़, 48 करोड़ ड्रॉप आ गया, 3-4 करोड़ के एसेट्स कम हो गए, वापस से 55 करोड़। ये हुआ क्या इस साल में इनको? हे प्रभु, हे जगन्नाथ, ये क्या हुआ? रेवेन्यू 51 करोड़, 71 करोड़, एक अच्छा खासा जंप आया 40% का, वापस से ड्रॉप आया 48 करोड़, ये भी ड्रॉप, ये भी ड्रॉप, तो लग रहा है कहीं ना कहीं उन्होंने एसेट्स काटे हैं। देखेंगे रेवेन्यू 47, अब देखो ये 8 महीने का है, 8 महीने में 48 के आसपास रेवेन्यू हुई है, तो अगर इक्विवेलेंट बनाए तो ये कहीं जाके 72, 72 करोड़ के आसपास आएगा। वापस से यहां तक तो आ गया, पर थोड़ा और बढ़ना चाहिए था, क्योंकि ऑटो इंडस्ट्री देख रहे हो आजकल बूम बढ़ गई भाई, मारुति भागे जा रहा है घोड़े की रफ्तार से। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखे भाई जरा, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 5 करोड़ यानी कि ऑलमोस्ट 10% मार्जिन था, 50 करोड़ की सेल्स पे 10% के आसपास हो गया मार्जिन, बढ़िया बात है ये तो। फिर उसके बाद यहां देखें तो यहां पर भी 10% मार्जिन है, 5 का सात हो गया, मार्जिन अभी भी मेंटेन्ड है, ऑलमोस्ट 9% के आसपास है यहां पर। फिर यहां देखें तो यहां जाकर अब दिखाई दे रहा है कि मार्जिन बढ़ गया, पॉजिटिव बात। तो यहां पे 51 के आसपास है, तो ये भी बढ़ के कुछ 75, 77 के आसपास पहुंच जाएगा। तो ये अच्छी चीज हुई कि मार्जिन्स बढ़ गए।
नेक्स्ट पार्ट पे आता है जरा, ये तीन रिजर्व्स के कॉलम है नहीं। बोरिंग्स की बात करूं, 5 करोड़ बोरिंग्स थी, 3 गुना हो गई 16 करोड़, थोड़ा सा पे ऑफ करा, शायद इसीलिए इनके एसेट्स वगैरह कम हुए, इन्होंने कहा चलो बोरिंग्स वगैरह पे ऑफ करते हैं, बट वापस से 24 करोड़ बढ़ गई। तो डेफिनेटली कंपनी को ये जो कॉलम है ना बोरोइंग का, इस पे काम डेफिनेटली करना पड़ेगा। कुछ इंपॉर्टेंट रेशियोज देखें जरा, रिटर्न ऑन नेटवर्थ यहां पर हो गई 2 टाइम्स, 2 बहुत ही कम है। प्राइस टू बुक वैल्यू 9 थोड़ा सा हाई है, पैट मार्जिन 8-9 जो हमने कैलकुलेट करा, ठीक है ठीक है। हम्म, किस लिए पैसा उठा रहे हो? Investment in a subsidiary company Mforce Mobility Solutions Private Limited in the form of equity और debt, meeting the requirement of a working capital and margin money for the term loan to meet the working capital requirement. ठीक है, अब ओवरऑल आ जाते हैं फाइनल वर्डिक्ट पर। फाइनल वर्डिक्ट पर हम्म, नंबर 1, इंडस्ट्री अच्छी है, सेक्टर बूम कर रहा है, बी टू बी बिजनेस है, ऑर्डर बुक अच्छी है, बुरी और प्रमोटर होल्डिंग्स डेफिनेटली अच्छी है 73। बुरी बात क्या है? बुरी बात यह है कि यार एसेट्स कम हो गए, रेवेन्यू थोड़ा सा ड्रॉप हो गया, एक साल में लैग आया, जबकि वहां पर कोविड ये वो नाटक वगैरह कुछ नहीं था, क्योंकि 2022 से 2023 की बात हो रही है, 2021 से 2022 की बात होती तो मैं खुद बोलता कि यार यहां पर कोविड था, ये था वो था, यहां पर कुछ भी नहीं था, इस वजह से एक थोड़ा सा नेगेटिव दिखाई दिया। प्राइस टू बुक वैल्यू 9 के हिसाब से थोड़ा सा हाई है, मैं कुछ प्राइस बैंड जो एक्सपेक्ट करता 70-75 के आसपास एक्सपेक्ट करता तो थोड़ा सा रूम हमें मिल जाता। कितने चाहिए? 53.9 सीआर चाहिए। प्राइस बैंड क्या रखा है? 98 का। प्राइस बैंड क्या रखा है? 98 का। अब अच्छी बात यह कि इस बीच में कोई बड़ा मेन आईपीओ वगैरह नहीं आ रहा, तो लोगों के पास फंड्स वगैरह हैं, लोगों के पास फंड्स वगैरह हैं। ओवर सब्सक्रिप्शन और लिस्टिंग गेन की बात कर लेते हैं। मेरे हिसाब से यहां पर समवॉट अराउंड 75 टाइम्स के आसपास ओवर सब्सक्रिप्शन हो सकता है। एंकर बुक तो ऑलरेडी भर चुकी है, अब क्यूआईबी वगैरह आएंगे, अब क्यूआईबी वगैरह आएंगे, दोनों थोड़े से, दोनों में थोड़ा सा फर्क होता है। एचएनआई भी आएंगे। लिस्टिंग गेन की बात करूं, क्योंकि फंड्स हैं, मार्केट वापस से जैसे थोड़ा सा स्टेबल हुआ था, फ्राइडे वगैरह को वापस से नीचे से ऊपर गया था, राइट। निफ्टी ने अच्छी रिकवरी दिखाई, बैंक निफ्टी ने अच्छी खासी रिकवरी दिखाई। हाँ, एक प्रॉब्लम यह आएगी कि उस टाइम तक प्रोबेबली, प्रोबेबली उस टाइम तक वोडाफोन के फंड्स जो रहेंगे, वोडाफोन एफपीओ जो आ रहा है, वो फंड्स वगैरह अनब्लॉक होने स्टार्ट हो जाएंगे, तो हो सकता है लोग यहां पर भी पैसा डालें, हो सकता है लोग यहां पर भी पैसा डालें। मेरे हिसाब से यहां पर 45 टू 60% के आसपास लिस्टिंग गेन हो सकते हैं। तो डेफिनेटली मैं Emmforce Autotech SME IPO में एक एक लॉट लगाऊंगा रिटेल कैटेगरी में, मल्टीपल डीमैट अकाउंट से, मल्टीपल पैन अकाउंट से, ताकि मेरे अलॉटमेंट के चांसेस यहां पर बढ़ जाएं। ये थे डिटेल्ड एनालिसिस। बाकी Samco सिक्योरिटीज के जो लिंक्स हैं वो मैं डिस्क्रिप्शन या पिन कमेंट में देखूंगा, आप जाकर अपना ट्रेड का AndekhaSach वगैरह, my trade story वगैरह चेक कर सकते हो, रिपोर्ट कार्ड चेक कर सकते हो। वीडियो पसंद आया हो share with your friends, like and subscribe. Thank you for watching the video.
Lots of love.
Samco trading app, आप ही के trading का AndekhaSach.
Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.